हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू माई चैनल, एक्सिलन कोची लास्ट वीडियो में हमने थियोरी आफ कलर विजन डिसकस किया है जिसमें हमने ट्राइकोमाटिक थियोरी डिसकस की थी थी थॉमस यंग की और उसी को मॉडिफाई किया था हर्मन वान हेलमोट्स ने 1852 में जिसमें उन्होंने ये बोला था कि रेड ब्लू ग्रीन कोंज होते हैं हमारी आइस में और रेड ब्लू और ग्रीन कलर के जो कोंज होते हैं वो प्राइमरी कलर्स अफ लाइट होते हैं तो जब ये प्राइमरी कलर्स हम एड करते हैं तो एक वाइट लाइट जो है वो नजर आती है हमें जिसको ट्राइक्रोमेटिक थियोरी बोलते हैं पेंट में हम जनरली प्राइमेरी कलर्स रेड ब्लू और येलो को लेते हैं जब हम किसी पेंटर से पूछे हैं या किसी पेंटिंग सब्जेक्ट में हम परते हैं तो प्राइमेरी कलर्स होते हैं रेड ब्लू और येलो जिसको अगर आप आड करो तीनों को तो ब्लैक नजर आ और इन तीनों को गर आड कर दिया जा है तो यह वाइट कलर बनता है लाइट का ठीक है? ताइक ट्रीक्रोमेटिक थियोरी रही बोल रही है कि डिफरेंट शेड्स आफ कलर है वह डिफरेंट अमाउंट आफ लाइट रिसीव करते हैं हमारे कॉंज ठीक है? और messages जो है वो fire होते हैं brain से तो हमें वो signal जब receive होता है तो हमें colors नजर आते हैं उसके बाद हमने after image के बारे में भी बात की थी after image क्या होती है जब हम किसी एक particular color को बहुत देर तक देखते हैं तो हमारी जो eyes यह वो वाली nerves है जो उस color का signal भेज रही है तो जैसे हम अपनी नजर वहां से हटाते हैं तो हमें दूसरा color नजर जादा आता है क्योंकि उस color की nerves हमारी थक चुकी होती है उस color का message भेज भेज के तो उसके थकने के बाद उसका जो opposite color होता है वो हमें जादा नजर आता है तो वो हमने after image theory में पढ़ा था तो जैसे green का opposite red हो गया black का white हो गया yellow का blue हो गया ठीक है इसको हम opponent process theory भी बोलते हैं यह किनों ने किस ने दी थी opponent process theory Edward Herring ने दी थी 1874 में opponent processes theory अब red green ganglion cells के बार में यहां पर बात करेंगे कि red color का stimulus जैसे अगर continuously हमारी आखों को दिख रहा है हम लाज चीज लगाता है देख रहे हैं और उसका stimulus continuously हमारी nerves में nerves के तुरू travel करके जा रहा है तो हमारे जो वह वाली nerves है वो fatigue हो जाता है ठक जाती है ठीक है और उसके बार जब हम किसी white surface पे देखते हैं तो हमें red का opposite green नजर आता है यह अभी हमने after image में बात की थी ठीक है अब यहां पर एक यह word है lateral geniculate nucleus lateral geniculate nucleus lateral geniculate nucleus के साथ retinal bipolar तीन चीज़ें आपको जो यहां पर याद रखने है तीन नाम है एक तो यह LGN हो गया lateral geniculate nucleus plus retinal bipolar nerves plus ganglion cells यह तीन चीज़ें मिलके जो opponent processing theory है उसके लिए responsible है मतलब जो हमें after image नजर आती है उसमें यह तीन चीज़ें इन इन इनवल्ड है एक तो LGN दूसरा retinal bipolar and ganglion cells तो यह तीनों मिलाके opponent processing theory जो है उसके लिए responsible होते है यानि कि हमें after image जो दिखती है उसके लिए इन वी कम टू color blindness color blindness क्या होते है जनरली जैसे कुछ लोगों को कुछ पर्टिकुलर एक color दिखने में problem होती है उनको नजर नहीं आता है defective cones होते है basically कुछ ना कोई ना कोई एक कोण defective होता है जितने भी हमारे eyes में cones है उसमें से defective होता है तो इसको हम red green blue yellow color blindness बोलते हैं जैसे red green है blue yellow color blindness है so color blindness is caused by defective cones in the retina of the eye और इसको journal term में अगर बोला जाए तो color deficient vision होता है color deficient vision का मतलब हमें color नहीं नजर आ रहे है कोई एक particular color नजर नहीं आ रहे है और जिसको color blindness आप commonly बोलते हो तो इसमें types है अलग है there are different types जैसे एक है monochrome color blindness monochrome का मतलब है monochrome का मतलब होता है single mono जो word है यहां पर इसका मतलब होता है single तो monochrome color blindness का मतलब है कि आपको एक कोई single type का जो कोन है वो काम नहीं कर रहा है कोई एक particular color का जो आपका कोन है maybe वो red का हो yellow का हो blue का कोई एक कोई आपकी eyes में है जिस जो काम नहीं कर रहा है okay so either people people either have no cones यहां तो उनके कोई भी कोन काम नहीं कर रहा है और have cones that are not working तो कोई एक कोन है जो काम नहीं कर रहे है okay so they only have one type and therefore everything looks the same to the brain shades of तो इनको नको shades of grey में हर चीज नजर आती है क्योंकि इनके जो कोन का है आइस में वो काम नहीं कर रहे है तो color different नजर नहीं आ रहे हैं इनको monochrome नजर आ रहे है monochrome का मतलब single color आपको हर चीज grey color की नजर आ दिया अगर तो उसको monochrome color blindness बोलेंगे ठीक है other type of color deficient vision is dichromatic vision मतलब dichromatic का मतलब है आपको particularly जैसे की cause by same kind of problem है having one cone does not work इसमें भी एक particular cone है जो काम नहीं कर रहा है उपर में क्या है आपको इन दोनों में difference कैसे पता चलेगा उपर आप monochrome में यह बोल रहा हो कि आपको हर चीज grey में नजर आ रही क्यूंकि आपके color वाले cones damage है और dichromatic में भी same kind of problem है एक कोई एक cone आपका properly काम नहीं कर रहा है फिर आता है proteinopia proteinopia means red green color deficiency is due to the lack of functioning of red cones आपके red वाले cones हैं वो खराब हैं इसलिए आपको red green color की deficiency है red green color नहीं नजर आता उसको बोलेंगे proteinopia फिर आता है deuteranopia इसको बोलने में थोड़ा से आपको देखना पड़ेगा deuteranopia है another type of red green color deficiency results from lack of functioning of green cones ओके अब यहां पे भी red green color नहीं नजर आ रहा है क्यूंकि आपके green cones काम नहीं कर रहे हैं यह दोनों related proteinopia किसले क्योंकि red cones काम नहीं कर रहे हैं तो red green नहीं नहीं कर रहे हैं तो आपको रेड ग्रीन कि शेड नहीं नहीं आएंगी कहीं पर फिर आता है ट्रिटेनोपिया ट्रिटेनोपिया मीन्स आपको लैको फंक्शनिंग ब्लू कॉन्स खराब है तो आपको ब्लू के साथ यलो भी नहीं दिखेगा ठीक है तो ब्लू को खराब होने से ब्लू यलो की कलर डिशेंसी है तो आपको हर्चीज फिर किसमें दिखेगी रेड या ग्रीन में या फिर ग्रे में ओके तो तो दाट मींस कि मोनोख्रों में आपको सब कुछी ग्रे सब्सक्राब है तो रेड ग्रीन दोनों नहीं दिखेंगे ड्यूटर नोपिया में ग्रीन खराब है तो रेड ग्रीन दोनों अगें नहीं दिखेंगे ट्रीटर नोपिया में आपका ब्लू कॉन खराब है तो ब्लू और यलो कलर नहीं दिखेंगे तो इस तरीके से यह सारी color deficiencies है तो यह आपको याद रखनी है इनके नाम में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा confusion ना हो फिर उसके बाद जो नीचे paragraph दिया हुआ है इसमें लिखा हुआ है कि जो आपका जो color deficient vision है यह जो problem है कि color में problem हो देखने में problem आती है इस तरह की जो deficient है deficiency है inherited in a pattern known as sex linked inheritance मतलब यह आपको अपने parents से inherited होती है कभी-कभी जिसको sex linked inheritance बोलते हैं क्योंकि यह ज्यादा तर एक particular sex में होती है तो मेल में जहादा होंगी यह फीमेल में जहादा होंगी तो यहां पर जो नो नहीं यह समझाए हुआ हुआ है कि मेल्स में यह problem ज़ादा होती है इस paragraph में यह चीज़े है कि मेल्स में यह inherited जादा होती है color deficient vision अपने parents से inherited जादा होती है मेल्स में अब यहाँ पर देखो एक photograph है in the circle on the left side the number 8 is visible only to those with normal color vision अगर आपका normal है color vision तो आपको यह 8 नजर आएगा यह 8 बना हुआ है यहाँ पर आपको normally नजर आ रहा होगा ठीक है और right में आपको यह 9 और six clear दिख रहा होगा अगर आपका color vision normal है okay while those with red green color blindness will see nothing but a circle अब जिसको red यह green color की color blindness है उनको यहाँ पर यह numbers नहीं दिखेंगे खाली dots दिखेंगे circle के तो इस तरीके से testing करी जाती है color vision की तो यहाँ पर यह summary है is a form of electromagnetic यह light के बारे में बात हो रही है कि physical stimulus है is a form of electromagnetic radiation with properties of both waves and particles आई में process होती है cornea pupil lens और रेटीना के थरू रेटीना में फोटो रिसेप्टर्स होते हैं लाइट के रिसेप्टर जिसको rod and cone बोलते हैं एक blind spot होता है फिर psychological properties इसकी क्या है brightness है color है color hue hue का मतलब ही color होता है saturation है फिर seeing में आ जाते हैं रेटीनल रिसेप्टर सेल से seeing स्टार्ट होती है कोई भी चीज हमें जो दिखती है वो रिसेप्टर सेल्स की वेरा से दिखती है rods और cones हैं दो तरह के photoreceptors हैं यह कहां पर होते हैं periphery of retina retina के side में outer circle में retina के black and white और shades of grey देखने के लिए और यह dim light में काम अच्छा करते हैं जैसे अंधेरे में देखने के लिए काम आते हैं फिर cones का यह लिखा हुआ है कि find all over but greatest density in center of retina सब जगा होते हैं पर center of retina phobia में सबसे जादा होते हैं जो center है retina का इसमें color देखने में help करते हैं bright light में जादा अच्छा काम करते हैं cones और इसकी जो दो theory हमने पढ़ी है एक तो trichromatic है जिसमें वो cones की processing दिखाई है तीन टाइप के primary cones की और opponent processing theory है जिसमें after image कैसे बनती है वो दिखाई है उसके बाद यह quiz है यह भी discuss कर लेते हैं इसमें पहला question यह है which of the following terms refer to the perceived effect of the amplitude of light waves amplitude का क्या मतलब है light waves का color, saturation, hue की brightness तो हमने यह उपर brightness में पढ़ा था कि amplitude जो है brightness को ही बोलते हैं तो one का answer हो जाएगा B क्यूंकि color और hue एक ही चीज होती है saturation value में आ जाता है फिर है which of the following represents the correct part of light to the eye मतलब eyes में जब light enter करती है तो उसका right path क्या है कहां पर पहले आती है फिर कहां जाती है तो सबसे पहले cornea में enter करती है light उसके बाद cornea के बाद आता है bitres humor नहीं आएगा क्यूंकि यह तो अंदर होता है eyes के तो प्यूपिल पहले आएगा जो circle होता है बाहर आपको दिखता है फिर लेंस आते हैं तो इसका अंसर हो जाएगा c2 का answer c उसके बाद if you wanted to locate a dimly lit star better at night what should you do अगर कोई रात में star है जो बहुत हलका बहुत हलका नजर आ रहा है उसको आपने ध्यान से दूनना है तो आप कैसे करोगे look directly at it because the cones will focus तो यहां पर ध्यान दो night की बात कर रहा हमने अभी पढ़ा था कि रात को rods काम करते हैं जादा तो कॉंस वाला तो ऐसे option गलत हो जाएगा यहां पर भी कॉंस यहां पर भी कॉंस यहां पर भी कॉंस अप्शन गलत है यह दो रॉड्स वाले है look directly at the at it because the rods can see sharply look off to the side using the rods in the periphery अब rods periphery में होते हैं अभी हमने summary में भी पढ़ा है तो यह वाला option इसमें आएगा कि side से देखे off to the side में देखना उसको locate करने के लिए डूडने के लिए क्यूंकि पेरिफरी में rods होते हैं हमारी आखों के पेरिफरी होता है साइड में सेंटर में नहीं होता फिर है question number four which theory of color vision best accounts for after images तो after image वाली कौन सी theory है opponent processing theory है फोर का भी उसके बाद question five which statement about color deficient vision is true तो there are more men with color deficient vision than women यह ठीक है अभी हमने पढ़ा भी था उपर के men में यह problem जाता होती है all people with color deficient we can see only black जबी गलत है only blue यह सब गलत है यही ठीक है जिसमें लिखा है कि men में यह color deficient वाली problem जाता होती है तो अब इसके बाद आई खतम होने के बाद हम hearing के बारे में next video में discuss करेंगे अभी तक इतना ही है इसको खतम करते हैं thanks for watching करते हैं करते हैं